क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel CollectiveStudyForSuccess पे आप लोग का बहुत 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 स्वागत करता हूं। डेली करंट अफेयर हम लोग देखेंगे 8 और 9 तारीख का। 8 तारीख का जो है आपका सैटरडे वाला, जिस दिन रिवीजन डे हमारा होता है, पिछले हफ्ते का हम लोग रिवाइज करते हैं, उसका आज कवर हो जाएगा। और 9 जनवरी तो आज है ही है, ठीक। हिंदी English दोनों ही भाषाओं में होगा। और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए। जनरल स्टडीज़ मेंस के पेपर चल रहे हैं, एसए का, general studies paper 1, paper 2, मैंने सारे वहाँ पे एनालिसिस करके दिए हुए हैं, ज़रूर देखिए। और बाकी भी study प्लान पूरा रोज़ मिलता है, मेंस आंसर राइटिंग के लिए प्रैक्टिस के लिए मिलता है, आपको एम सी क्यूज़ भी मिलते हैं। तो इन सब के लिए आप लोग अलग डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। फिर भी कोई क्वेरी हो तो आप लोग यहाँ पूछ सकते हैं 9650347272 पर, ठीक। जो आज के हमारे 20 एक्चुअली यहाँ पे होना चाहिए, 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं 8 और 9 तारीख के, वो ये सारे हैं 20, ठीक। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट कर लेते हैं। पहला देखिए आज का जो टॉपिक है वो है general studies paper 2 health issues से, ठीक। कोलकाता में, कोलकाता में CHITTARANJAN NATIONAL CANCER INSTITUTE का जो है, आ, इनॉग्रेशन किया प्रधानमंत्री ने, सिंपल, ठीक। और ये सेकंड कैंपस है CHITTARANJAN NATIONAL CANCER INSTITUTE का कोलकाता में, ठीक है। और इ-, इससे क्या होगा भाई, अ, प्रधानमंत्री जो चाहते हैं कि पूरे देश में अच्छी से अच्छी स्वास्थ्य से संबंधित जो है, अ, सुविधाएं दी जाएं, उसके लिए ये पहल है। और 400 करोड़ रुपए दिए गए इसमें। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने 75, अ, परसेंट दिए हैं पैसे, जो अनुपात है, रेशियो है, वो पचहत्तर, अ, बाई ट्वेंटी फाइव का है, ठीक। तो वेस्ट बंगाल ने कितने दिए, 25 दिए। और उसके बाद जो ये कैंपस है इसमें कई सारी मॉडर्न फैसिलिटीज़ होंगी, न्यूक्लियर, न्यूक्लियर मेडिसिन है, अ, टेस्ला एम आर आई है, मैग्नेटिक वाला जो होता है, 128 स्लाइस, अ, सी टी स्कैनर हो गया, और रेडियो न्यूक्लियाइड, अ, थेरेपी यूनिट हो गया, एंडोस्कोपी सूट हो गया, और मॉडर्न ब्रैकी, अ, थेरेपी, ठीक। अब ये जो इंस्टीट्यूट है आपका CHITTARANJAN CANCER INSTITUTE, राष्ट्रीय कैंसर इंस्टीट्यूट, इसमें रिसर्च फैसिलिटी होगी और ज़्यादातर जो, अ, भारत के पूर्वी और उत्तर पूर्वी पार्ट के जो कैंसर पेशेंट्स हैं उनको कवर करेगा। अब देखिए इस सारी चीज़ को कैसे नोट्स बनाए, कई लोग पूछते रहते हैं। तो देखिए अब क्या है आपका CHITTARANJAN NATIONAL CANCER INSTITUTE है, कैंसर से संबंधित है, सी एन एस आई अगर आप लिख रहे हो तो थोड़ा सा यहाँ पे कैंसर लिख सकते हो ताकि आपको याद रहे, ठीक। प्रधानमंत्री जी ने सेकंड कैंप, कैंपस इसका अभी इनॉग्रेट किया कोलकाता में। सेंट्रल ने 75% पैसे दिए और वेस्ट बंगाल ने 25। मॉडर्न फैसिलिटीज़ हैं, रिसर्च होगी, ईस्टर्न और नॉर्थ ईस्टर्न india को के कैंसर पर, अ, जो पेशेंट्स हैं उनको कवर करेगा। अब इसमें एक चीज़ और समझ में आती है, जैसे आप देख रहे थे ना न्यूक्लियर मेडिसिन, रेडियो न्यूक्लियर, तो ये है कि न्यूक्लियर साइंस जो है, न्यूक्लियर पावर जो है, न्यूक्लियर की जो, अ, टेक्नोलॉजी है उसका उपयोग आप लोग ऐसा नहीं सिर्फ डिफेंस के लिए बल्कि, अ, जो है सिविल पर्पस के लिए कैंसर ट्रीटमेंट, देखिए हेल्थ में सुधार करने के लिए भी कर सकते हैं, ठीक। तो मान लीजिए अगर उसने पूछा न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के बताइए क्या क्या जो है प्रभाव होते हैं, तो ये पॉजिटिव प्रभाव में आपको ये लिखना होगा। इसी तरीके से जो है आपका जो एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ कमोडिटीज़ होती हैं उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए, ठीक है ना, जल्दी ख़राब ना हो उसके लिए भी फूड इरेडिएशन होता है, तो उसमें भी न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। तो ये सब आप इसमें लिख सकते हैं। ये इस तरीके से जो ये नोट्स मैंने आपको बताए, ठीक है ना, हालांकि English English में लिखे हुए लेकिन मैं इसको समझा सकता हूँ। तो इस तरीके से बताओ क्या मुझे आगे आप लोग currentaffairs देना चाहिए कई सारे और, जैसे ये जो आ रहा है ये तो हो गई, लेकिन इस तरीके से एनोटेट करते हुए बताइएगा, ठीक। अगला जो टॉपिक है वो है आपका general studies paper two polity and governance. देखिए एक्सपेंडिचर व्यय की जो सीमा है किसी कैंडिडेट के लिए, ध्यान रखना, पार्लियामेंट संसद जैसे एमपी बनने वाले हैं जो लोग जो लोग एमपी बनने के लिए पर्चा भर रहे हैं, नॉमिनेशन भर रहे हैं, या फिर एमएलए बनना चाहते हैं, ठीक, तो उन लोगों को जो है उन कैंडिडेट को, इंडिविजुअल को, जितने भी कैंडिडेट्स हैं जो लड़ना चाह रहे हैं, उनकी क्या लिमिट होगी कि उससे ज़्यादा खर्चा नहीं कर सकते। ये इसलिए लिमिट होती है कि सबके पास लेवल प्लेइंग फील्ड हो। हालांकि नब्बे पचानवे लाख रुपए लेवल प्लेइंग फील्ड कैसे होगी, लेकिन फिर भी ये होता है कि भाई ऐसा नहीं होना चाहिए, पता चला नंदन नीलेकनी जैसे लोग, मुकेश अंबानी जैसे लोग जो है उतर जाएं, वो तो भैया पैसे की पूरी गंगा बहा देंगे। तो इसलिए जो है एक लिमिट रखी गई कि भाई इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, ताकि लेवल प्लेइंग फील्ड है, सभी लोग कोई आर्थिक रूप मतलब स्टेटस की वजह से पीछे ना हट जाए, सब लोग को लड़ने का मौका मिले। खैर, तो यहाँ पर एक चीज़ मैं जो आपसे पॉइंट आउट करना चाहता हूँ कि ये लिमिट जो होती है वो कैंडिडेट पे होती है, पॉलिटिकल पार्टी कितना भी खर्चा कर सकती है। समझ में आ रही बात? तो ये कई बार ये देखा गया है कि कोई एक स्टार पॉलिटिकल पार्टी, मतलब पार्टी का कोई स्टार जो है कैंडिडेट होता है, तो उसमें इतना खर्चा होता है, लेकिन वो खर्चा उसके जो है पर्सनल जो इंडिविजुअल कैंडिडेट लिमिट होती है उसमें लगाया जाता है, वो खर्चा दिखाया जाता है कि पूरी पार्टी ने किया। तो ये एक फ्लॉ है जिसको मान लीजिए जैसे कल हम लोग ने जनरल स्टडीज़ पेपर मेंस का देखा था टू वाला, तो उसमें कई जगह उन्होंने फ्लॉज के बारे में क्रिटिसिज्म चैलेंजेस पूछे थे ना, तो मतलब आपको समीक्षा करनी आनी चाहिए, आपको एनालिसिस करनी आनी चाहिए, वो आप इसको यहाँ पे जो पॉइंट्स बताए जाते हैं इसको ध्यान में रखा करिए। खैर, तो चलिए अब यहाँ पे देख लेते हैं कि क्या इन्होंने जो है एक कमेटी है बनाई आपके इलेक्शन कमीशन ने, और उसने कहा कि भाई साहब देखो कि क्या हमें किस आधार पे बढ़ाना चाहिए लिमिट को, कैंडिडेट की EXPENDITURE LIMIT को कि नहीं। तो उन्होंने कहा हाँ बढ़ाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने नोट्स बनाए छोटे आपके लिए, क्योंकि इलेक्टर्स बढ़ गए हैं। चलिए यहीं पे देख लेते हैं। कमेटी बनाई, कमेटी उन्होंने कहा हाँ लिमिट बढ़ाओ, ठीक, लिमिट बढ़ाओ, बड़े स्टेट के लिए जो है लिमिट बढ़ाओ और जो है छोटे स्टेट के लिए लिमिट बढ़ाओ, संसद के लिए अलग और जो विधानसभाएं हैं उनके लिए अलग, ठीक। उन्होंने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि इलेक्टर्स जो जो लोग वोट करते हैं, मतदाता बढ़ गए हैं, साथ ही साथ कॉस्ट इन्फ्लेशन इंडेक्स, कॉस्ट मतलब जो महंगाई वो भी बढ़ गई है, तो इसलिए जो है आपको बढ़ाना चाहिए, ऐसे दो उन्होंने बोले। ठीक, पार्लियामेंट के लिए जो बड़े स्टेट हैं उसमें पचानवे लाख की अब लिमिट कर दी गई है और जो छोटे स्टेट हैं यूनियन टेरिटरी है उसमें पचहत्तर लाख। लेकिन यहाँ पर एक एक्सेप्शन है, अपवाद है कि जम्मू एंड कश्मीर जो कि अभी फिलहाल जो है यूनियन टेरिटरी है उसमें पचानवे लाख ही लिमिट है। बाकी यूनियन टेरिटरी में क्या है, जहाँ पे भी चुनाव होता है, जैसे दिल्ली हो गया, पुदुचेरी हो गया, तो वहाँ पे पचहत्तर लाख है। वैसे अगर विधान सभाओं में विधायिका, राज्य की विधायिका में देखोगे तो स्टेट, बड़े जो स्टेट हैं उसमें चालीस लाख लिमिट हो गई, पहले ही अट्ठाईस थी, और जो स्मॉल स्टेट है उसमें अब अट्ठाईस लाख की लिमिट हो गई है। ठीक, तो ये चीज़ याद रहेगी ना, ये जो है छोटा सा नोट है, इसको याद कर सकते हैं। अच्छा, बड़े स्टेट में क्या मतलब क्या होता है कि जनसंख्या ज़्यादा होना कि एरिया ज़्यादा होना। ठीक, पहले तो ये चीज़ है। दूसरी चीज़, क्या राजस्थान बड़े स्टेट में आता है कि स्मॉलर स्टेट में आता है? अगर जनसंख्या के हिसाब से तो बड़े स्टेट में शायद ना आए, अगर एरिया वाइज है तब तो बड़ा स्टेट तो है ही है सबसे। ठीक है, तो ये चीज़ यहाँ पर आप लोग को बतानी है। ठीक, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें इन्होंने ऊपर बता रखी थी। और इससे पहले जो रिवीजन हुआ था वो 2014 में लिमिट बढ़ाई गई थी, जो पुराना वाला था, और 2020 के इलेक्शन में 10% तुरंत ही बढ़ा दी गई थी। अब जो है नई जो लिमिट्स हैं वो सारी यहाँ पर मैंने आपको बता दी। ठीक, अगला जो टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर थ्री, इन्वायरमेंट संबंधित। देखिए अब क्या है कि इंट्रा स्टेट मतलब किसी स्टेट के अंदर, ठीक है ना, जैसे यूपी है तो यूपी के अंदर TRANSMISSION SYSTEM बनाया जाएगा GREEN ENERGY CORRIDOR के लिए। तो मतलब GREEN ENERGY मतलब अक्षय ऊर्जा की बात हो रही है, रिन्यूएबल ऊर्जा की बात हो रही है। रिन्यूएबल ऊर्जा मान लीजिए यहाँ से बनी, अब इसको यहाँ से जो है आप ट्रांसमिशन लाइन बना के दूसरी जगह भेज रहे हो। ठीक, तो ये जो TRANSMISSION SYSTEM है इसको बनाने के लिए, और ये पूरी ग्रिड इस तरीके से इसको बनाओ, हर जगह ग्रिड पूरा, मतलब मान लीजिए यहाँ से है तो यहाँ पे भी कोई मान लीजिए जगह है तो वो ग्रिड के जरिए यहाँ पे इसको पावर भी पहुँच सके, तो ये पूरा ग्रिड सिस्टम होता है। इसी को GREEN ENERGY CORRIDOR बोल रहे हैं फेज टू का। ठीक, तो इसको पाँच साल के लिए अभी cabinet committee on economic affair, जिसके हेड कौन होते हैं, प्राइम मिनिस्टर जी, उन्होंने अप्रूव कर दिया है। सिंपल सी बात है, दस हज़ार सात सौ पचास सर्किट किलोमीटर का है ये, और इसमें जो है बीस गीगावाट रिन्यूएबल एनर्जी, अक्षय ऊर्जा बिजली जो है वो ग्रिड से इंटीग्रेट कर दी जाएगी। ठीक है, और ये सात स्टेट में होगा। कौन से सात स्टेट है? देखो स्टेट को लिखने के लिए मैंने आप लोगों को एक तरीका बताया कि ऐसे लिखा करो डायरेक्शन वाइज। गुजरात है, राजस्थान है, हिमाचल प्रदेश है, यूपी है, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, सात स्टेट। ठीक है, ऐसे याद रखोगे तो डायरेक्शन भी थोड़ा देखने में आसान हो जाता है। नोट्स इस तरीके के बनाओ। आज मैंने सब में ज़्यादातर नोट्स बना के आपको दिखा रहा हूँ ताकि आप जो है आ, खुद भी नोट्स बनाए हो, नहीं तो आप जो मेरा तो यहाँ पे इसको देख ही सकते हैं, ठीक। तो स्कीम है वो काफ़ी महंगी है भाई साहब, बारह हज़ार इकतीस करोड़ रुपए इसमें दिए गए हैं। सेंट्रल फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है केंद्र की तरफ से जो वित्तीय सहायता दी गई वो तैंतीस परसेंट दी गई है यहाँ पर, याद रखना, ठीक। बाकी स्टेट्स वहन करेंगे इसका, और पाँच साल के लिए इसको बढ़ा दिया गया दो हज़ार इक्कीस बाईस से पच्चीस छब्बीस तक के लिए। और जो भारत का लक्ष्य है, देखिए यहाँ पर लक्ष्य जो दे रखा है वो अब पता नहीं यार ये इंडियन एक्सप्रेस वाले भी कैसे किस इसको करते हैं, खैर कभी कभार ऐसी गलती हो जाती है। पाँच सौ गीगावाट का लक्ष्य है, ध्यान रखिएगा, पाँच सौ गीगावाट वालों का लक्ष्य है, और वो भी भारत का दो हज़ार तीस तक, ठीक, रिन्यूएबल एनर्जी के थ्रू। चलिए फिर से आप देखो नोट्स के जरिए रिवाइज करते हैं। तो आपने पहले पढ़ लिया मान लीजिए, तो आपको सीधे आपको इस नोट्स को और नोट्स जो बना लिए फिर नोट्स को ही पढ़ना है। जैसे ट्रांसमिशन लाइन देखो दिखा रहा ना, ये ट्रांसमिशन लाइन मैंने यहाँ पे पिक्चर के जरिए दिखाया, ये ग्रिड कनेक्ट करेगा पावर जो कि रिन्यूएबल एनर्जी से बनी है, करीबन बीस गीगावाट जो है सात स्टेट में इसको हमें करना है, ठीक। गुजरात, राजस्थान, हिमाचल प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु ये देश हैं। केंद्र की तरफ से जो वित्तीय सहायता दी गई वो तैंतीस प्रतिशत है। पाँच साल के लिए अप्रूव किसने किया? C C E A, economic affairs, जिसके की हेड कौन होते हैं? आपके प्राइम मिनिस्टर होते हैं। प्राइम मिनिस्टर सिर्फ दो कैबिनेट कमेटी के हेड नहीं होते हैं, एक एकोमोडेशन के और दूसरे जो है PARLIAMENTARY अफेयर के, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। और कैबिनेट कमेटीज मैंने आप लोग पहले भी पढ़ा रखा है, बता रखा है, तो उसको आप लोग जाके रिवाइज कर लीजिएगा। जो हमारा अब लक्ष्य है आपका अक्षय ऊर्जा का, वो पाँच सौ गीगावाट का है दो हज़ार तीस तक, ठीक, याद रहेगा? याद होता है कि नहीं होता है इस तरीके से पढ़ाते हैं तो बताइएगा। अच्छा, general studies paper two international relation, देखिए एक ब्रिज बनाया जा रहा है, ठीक, महाकाली रिवर के ऊपर, ठीक है ना, कंस्ट्रक्शन किया जा रहा है महाकाली रिवर के ऊपर ब्रिज बनाया जा रहा है, पुल का निर्माण। तो देखिए चलते हैं सीधे अपने नोट्स पे, ठीक। ये सारी चीज़ें तो यहाँ पर है ही है, लेकिन देखो नोट्स से कितना बेहतरीन हो जाता है, ये चीज़ मैं चाह रहा हूँ आप लोग जो है इस पर जरूर फोकस करें। ये india की ओपन बॉर्डर है, india और नेपाल की, ठीक, india और नेपाल की ओपन बॉर्डर है यहाँ पर, ये देखिए ये, और इसके ऊपर यहाँ पे ब्रिज बनाया जा रहा है। ये ब्रिज जो है महाकाली रिवर के ऊपर बनेगा। धारचूला जो एरिया है वहाँ पे नेपाल और india में दोनों जगह धारचूला ही बोला जाता है। india में जो धारचूला है वो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में है, उत्तराखंड के, ये ध्यान रखना, ठीक। और इस ब्रिज को बनाने के लिए एक अभी समझौता ज्ञापन या फिर मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग किया गया है, बस। और india और नेपाल के बीच में हमेशा से अच्छे रिलेशंस रहे हैं, सॉफ्ट पावर है भाई साहब, हमारे यहाँ कई सारे लोगों की रिश्तेदारियाँ भी हैं, ठीक, जैसे कि कुछ मधेशी, थारू जनजाति जो है ये सब प्लेन्स, देखो नेपाल भी ऐसे अगर आप देखो इस तरीके से ही तो है ना, तो दो हिस्सों में है। नॉर्थ वाला जो हिस्सा है वो हिली एरियाज है, हिली एरियाज वाले लोगों से भारत के इतने अच्छे रिश्ते नहीं हैं जितने क्लोज रिश्ते जो है प्लेन्स वालों से हैं, जो कि साउथ में है इसके, ठीक, वहाँ के कॉन्स्टिट्यूशन में भी इसमें काफ़ी भेदभाव दिखाया गया है। खैर, तो यहाँ पे थारू जनजाति ये सब लोग से जो है भारत में रिश्तेदारियाँ भी हैं, काफ़ी ओपन बॉर्डर है, बॉर्डर तो यहीं पर टच करता ना। तो और नेपाल जो है वो चाइना और india के बीच में बफर स्टेट है, ठीक है ना, दोनों लोग के बीच में स्टेट है, दोनों लोग अपना अपना इन्फ्लुएंस यहाँ पे रखना चाहते हैं, ताकि जो और डायरेक्टली जो है हमारी स्कर्मिश नहीं होती। अब जैसे हमारा बॉर्डर अगर चाइना का जहाँ जहाँ पर भी सेम है, वहाँ देखो ज़्यादा दिक्कत है ना। नेपाल में क्या है कि हम दोनों लोग बफर स्टेट है तो इतनी दिक्कत नहीं हो रही है। ये वाली चीज़ें रीजनल ग्रुपिंग में भी सपोर्ट करता है नेपाल हमको, जैसे सार्क हो गए, ठीक है ना, बिम्स्टेक हो गया, सॉफ्ट पावर हमारी है ही है भाई। तो यहाँ पे देखो नोट्स के जरिए कितना आसानी से सारी चीज़ें, और कुछ भी चीज़ छूटी नहीं है, सारी चीज़ें इसमें आ गई, और कितने शब्दों, कम शब्दों में। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है पॉलिटी एंड गवर्नेंस से संबंधित। देखिए ई गवर्नेंस मतलब कि गवर्नेंस सुशासन जो हो रहा है उसमें उपयोग की जा रही है तकनीक कौन सी, इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन की, ठीक है। तो इस तकनीक के जरिए जो है शासन को सुशासन बनाना चाहते हैं, गवर्नेंस को और बेहतर बनाना चाहते हैं। तो इसका अभी चौबीसवां कॉन्फ्रेंस हुआ। मैंने आप लोग बताया भैया सम्मेलन होता है, कई लोग आके बैठते हैं, बातचीत करते हैं जो भी गवर्नेंस संबंधित है, और कुछ प्रॉब्लम्स का सोल्यूशन निकालते हैं और, और बेहतर बेहतर नवाचार और क्रिएटिव रचनात्मक जो है सोल्यूशन निकालने की कोशिश की जाती है। तो अभी इसका चौबीसवां जो है कॉन्फ्रेंस हुआ। देखो इसके भी आज मैंने आज सबके नोट्स बना के दिए हैं मैंने यहाँ पर, ताकि और नोट्स भी है, वैल्यू एडिशन भी है, ताकि आप लोगों को जो है ये पता चले। कई लोग के क्वेश्चन आ रहे थे भाई साहब कि ये कैसे इसको करना है, नोट्स में सर समझ में नहीं आता। देखो बस ये जो news है ना, इसको इतना जो है लिखित, उससे ज़्यादा आपको आखिरी में ये चाहिए रिवाइज करने के लिए, समझ रहे हो। आप वैसे पढ़ सकते हो कि हाँ देखो ये एक एक लाइन आप पढ़ रहे हो, जितेंद्र सिंह इनॉग्रेट किए और हैदराबाद में किए, ठीक है, इट्स ओके. बट हम अगर इसको जैसे पिक्चर में देखें, ठीक, तो देखो एक एक चीज़ यहाँ पे जो चीज़ नहीं भी है पिक्चर वो मैंने यहाँ पे जोड़ दी है, जो ऊपर पढ़ पढ़ के, भाई वो चीज़ पढ़नी तो है, ऐसा नहीं कि वो पढ़ना ही नहीं, उसके बाद लेकिन नोट्स बना लो, फिर अपने नोट्स में ही ऐड ऑन करते रहो उसी को। देखो देखो अभी चौबीसवां जो है नेशनल कॉन्फ्रेंस हुआ, सम्मेलन हुआ ई गवर्नेंस पे, ठीक, कब कब हुआ? सात और आठ तारीख को हुआ, दो दिन का था। कहां पर हुआ? हैदराबाद में हुआ। थीम क्या रखी गई कि इंडियाज टेकेड, टेकेड इसको टेक्नोलॉजी और डेकेड को जोड़ के बनाया गया है, India's techade digital governance in a post pandemic world, मतलब कि महामारी के बाद की दुनिया में डिजिटल गवर्नेंस की बात की जा रही है, ठीक। इसको किसने जो है आयोजित किया? Department of administrative reforms and public grievances, ठीक। इसकी मिनिस्ट्री अभी मैंने आप लोगों को तो एक दो दिन पहले बताई थी, तो बताइएगा department of administrative personnel, sorry उसका मिनिस्ट्री का नाम थोड़ा निकलने लगा, department of administrative reforms and public grievances, इसने माइटी के साथ में मिलकर, क्योंकि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का यूज तो हो रहा है ना, ministry of electronics and information technology और तेलंगाना गवर्नमेंट, क्योंकि हैदराबाद में हो रहा है, इन लोगों ने मिलकर जो है ये चौबीसवां national conference on e governance यहाँ पर कराया है, ठीक, समझ में आ गई बात।
और यहाँ पे देखो इसी संबंधित आप लोग के लिए मैं होमवर्क दे रहा हूँ। होमवर्क ये है कि नेशनल ई गवर्नेंस प्रोग्राम जो है भारत का, जिसके अंतर्गत ये ई गवर्नेंस से सारी चीज़ चलती है, और ये जनरल स्टडीज पेपर टू में ये टॉपिक है गवर्नेंस वाले में, देखना डायरेक्टली, तो इसको जरूर आप लोग पढ़िएगा, ठीक। अच्छा, ये जो चौबीसवां जो है अभी national conference on e governance हुआ, इसमें नेशनल अवार्ड्स भी दिए जाएंगे ई गवर्नेंस से संबंधित छः कैटेगरी में। इतना बस ध्यान रखना जरूरी है, इसके अलावा कुछ नहीं, ठीक। अच्छा, यहाँ पे भी जो है एक चीज़ यहाँ पे देखने वाली है, लोगों को अभी भी कंफ्यूजन है कि यूनियन टेरिटरी अभी अब जो है जम्मू कश्मीर और लद्दाख के अलग होने के बाद नौ हो गई हैं, लेकिन भाई साहब उसके बाद दादर एंड नगर हवेली और दमन एंड दीव इन दोनों को मर्ज भी तो किया गया है यार, तो आठ है यूनियन टेरिटरी ना कि नौ, ठीक है। अब देखो कुछ यूनियन टेरिटरी संबंधित यहाँ पे वैल्यू एडिशन देख लेते हैं, ठीक। अब देखो क्वेश्चन ये बनता है कि भाई साहब दादर दादर नगर हवेली और दमन एंड दीव इन दोनों दोनों को मर्ज कर दिया गया, तो कैपिटल कौन सी है अब? कैपिटल है दमन, ध्यान रखना। लक्षद्वीप की कैपिटल है कवरत्ती, यूनियन टेरिटरी की बात कर रहा हूं पहले। जम्मू एंड कश्मीर में जो है यूनियन टेरिटरी जो अभी बनी हुई है दो कैपिटल है, समर में श्रीनगर एस से एस और विंटर में जम्मू, क्योंकि भाई ठंडी पड़ जाती है तो जम्मू चले जाओ। और लद्दाख में कौन सी है बताओ, लद्दाख में कारगिल है कि लेह है बताओ, अगर आपसे ऐसे पूछा है तो आपको याद रहेगा। लद्दाख में कैपिटल है लेह, ठीक, यूनियन टेरिटरी में। ये याद बताइए, सच बताइएगा, क्या इस पर कभी ध्यान दिया है इधर आपने? स्टेट जो है आंध्र प्रदेश की कौन सी है? अमरावती है। इस पर काफ़ी लोगों को कंफ्यूजन रहता है, इसलिए मैंने यहाँ पे वही चीज़ ला के लाया हूँ आप लोगों के लिए जहाँ पे कंफ्यूजन जो है ठीक रहता है। आसाम की दिसपुर है, गुवाहाटी नहीं है। गुजरात की गांधीनगर है, अहमदाबाद नहीं है। सिक्किम की गंगटोक है, याद रहेगा। ये थोड़ा सा यहाँ पर वैल्यू एडिशन था आप लोगों के लिए, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो है general studies paper one, social issue से संबंधित। देखिए scheduled tribe component project at Attagatti in Annamalai tiger reserve. नहीं समझ में आया? देखो अन्नामलाई टाइगर रिजर्व है, ठीक, कहां पर है? तमिलनाडु में है, ठीक। टाइगर रिजर्व है, टाइगर मतलब टाइगर को सुरक्षित रखने के लिए जो है जगह बनाई गई है। और अट्टागट्टी में, ठीक, टाइगर रिजर्व जो है अट्टागट्टी में ये स्थित है, लोकेशन बताई गई यहाँ पर। इसमें एसटीसी बनाई जाएगी परियोजना। देखो ऐसा होता है, यहाँ पे इन्होंने बड़ी अच्छी एक बात कही है, यहाँ पर एक सेकंड नीचे है, देखिए इन्होंने यहाँ पर ये कहा है, इन्होंने कहा कि ट्राइबल्स को बचाना वैसे ही है जैसे फॉरेस्ट को बचाना। समझ में आ रही बात? मतलब आदिवासियों को बचाना जंगलों को बचाने के समान है। मतलब आप जो लोग जंगल में रह रहे हैं, सदियों से रह रहे हैं, जनरेशन से रह रहे हैं, उनको बचाओगे तभी वो फॉरेस्ट को बचा पाएंगे, क्योंकि वो उनका घर है। और घर को हर कोई हम लोग बचाते हैं ना, कोई भी आके अगर तुम्हारे घर के सामने खड़े होकर घूरने लग जाए, ठीक, दीवारों को ही घूमने लग जाए, तुम्हें तुरंत वो होने लगे भाई क्या चक्कर है, क्या मतलब है, ठीक है ना। तो वैसे ही उनका फॉरेस्ट घर है, तो तुम ट्राइबल्स को बचाओ तो वो तुम्हारा जो जो उनका घर है और हमारे फॉरेस्ट है तो उनको भी बचाएंगे। तो उसी के लिए ये प्रोजेक्ट चालू किया गया है। समझ में आई ना चीज़, ऐसे आसान करके समझा करो। शेड्यूल्ड ट्राइब कंपोनेंट प्रोजेक्ट जो कि कहाँ पे अन्नामलाई टाइगर रिजर्व में चालू किया गया। ठीक, यहाँ पे देखिए I C A R Indian Council on Agriculture Research, sugar cane breeding institute Coimbatore ने मिलकर अन्नामलाई टाइगर रिजर्व में एक कैंपेन चलाई है। क्या है कैंपेन? कैंपेन है knowledge एम्पावरमेंट ऑफ ट्राइबल। अच्छा, इस कैंपेन के अंतर्गत knowledge एम्पावरमेंट ऑफ ट्राइबल जो कैंपेन है, इसके अंतर्गत क्या है कि जो ट्राइबल्स में बच्चों की, महिलाओं की जो कुपोषणता है, माल न्यूट्रिशन है, उसको ख़त्म करने के लिए knowledge ट्राइबल्स को दी जानी है। तो ये जो है एक अलग से वाली चीज़ यहाँ पे knowledge empowerment of tribal titles tribals. और इसके बाद उन्होंने शेड्यूल्ड ट्राइब कंपोनेंट प्रोजेक्ट भी चालू किया है। ये अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। अट्टागट्टी अन्नामलाई टाइगर रिजर्व में पाँच जनवरी को ये किस लिए किया गया भाई? ट्राइबल्स को बचाओ तो जो है फॉरेस्ट भी बचे रहेंगे। ठीक, अनलाइक अदर जो टाइगर रिजर्व है, अन्नामलाई टाइगर रिजर्व में काफ़ी डाइवर्स ग्रुप है इंडिजीनियस पीपल के, मतलब काफ़ी काफ़ी ज़्यादा विविधता है ट्राइबल्स पीपल की वहाँ की। ठीक, एक ट्राइबल का देखिए, अब यहाँ पर मैं आप लोग को यहाँ पर नीचे एक होमवर्क वैसे तो रहेगा, ठीक, कि आप लोग कमेंट करके बताइए, टेलीग्राम चैनल पे भी भेज सकते हैं, तमिलनाडु में कौन कौन सी ट्राइब्स हैं, पहली चीज़। और दूसरे जो प्रोटेक्टेड एरिया है, जैसे वन्य जीव अभयारण्य है, नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है, टाइगर रिजर्व्स हैं, ये कौन कौन से हैं तमिलनाडु में, कमेंट करके बताइए, फिर मैं आपको बताऊंगा कहाँ से देखना चाहिए, ऑफिशियल सोर्सेज का नाम बताऊंगा, ठीक है, ताकि आप लोगों का कभी गलत ना हो, क्योंकि एग्जामिनर भी ऑफिशियल सोर्सेज से ही क्वेश्चन बना रहा है। मालासार ट्राइब, अब ये तो तमिलनाडु में इतना तो याद रहेगा ना, क्योंकि news में भी है, तो भाई साहब डायरेक्टली पूछेगा ये कि बताओ इनमें से कौन से जो है ट्राइब यूपी में नहीं है या फिर एमपी में नहीं है, तो उसमें एक जो है मालासार तमिलनाडु डाल देंगे, या फिर तमिलनाडु में नहीं है तो फिर कोई और की जगह डाल देंगे। तो ये मालासार तमिलनाडु में है। उन्होंने कहा वो जो है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की हमेशा हेल्प करते हैं एलिफेंट से निपटने के लिए। और डिप्टी डायरेक्टर ने बड़ी अच्छी बात बोली थी, पहले बता दिया। ये पहली बार ऐसा प्रोजेक्ट जो है इंप्लीमेंट किया जा रहा है अन्नामलाई टाइगर रिजर्व में। और इंस्टीट्यूट जो है इंटरवेंशन ये करेगा। एक तो मालासार हो गया, मालासार के अलावा एक और जो है ट्राइब है मलाई मालासार, ठीक। तो इन दोनों को जो है यहाँ पे फोकस ग्रुप है कि इनको बचाया जाएगा, इनको अच्छे से रखा जाएगा और फॉरेस्ट को बचाने में मदद करेंगे ये, ठीक। सिंस सैंतालीस लाख से ज़्यादा इंडियन ट्राइबल चिल्ड्रन जो है वो आपका क्रोनिक न्यूट्रिशन डेप्रीवेशन से कुपोषणता के शिकार है, तो उनको ये बताया जाएगा knowledge एम्पावरमेंट ऑफ ट्राइबल्स के अंतर्गत कि न्यूट्रिशन गार्डन बनाओ, किचन गार्डन बनाओ, ठीक है ना, उसमें मेडिसिनल प्लांट्स, ज़्यादा न्यूट्रिशियस चीज़ें उगाओ, ठीक, उसको खाओ पियो, ये वाली चीज़ है।
अगला जो हमारा टॉपिक है वो है defence and security issues general studies paper three से। देखो railway प्रोटेक्शन फोर्स कभी कभार आपने जरूर सुना होगा, जब कभी पहले कि टीटी आ गया, टीटी ने कहा ऐसा है उतर रहे हो ट्रेन से कि आरपीएफ को बुलाएं, कभी सुना है ऐसा कि अरे टिकट लिए लिए नहीं और ऐसे चढ़ गए हो। तो आरपीएफ क्या है, railway प्रोटेक्शन फोर्स, रेलवेज को प्रोटेक्ट कर रही है। तो 2021 में इन्होंने कई सारे अपने, अ, जो है अचीवमेंट्स लिए। उन अचीवमेंट्स को देखिए यहाँ पे मैंने आपको आपके लिए नोट्स बना के आपको दिखा रहा हूँ। मतलब एक चीज़ बताओ, हाथ पकड़ के मैं चला भी दूँ आपको, लेकिन उसके बाद चलना तो आपको ये दुनिया में आप ही को, आप ही को फतेह करनी है दुनिया, ठीक। तो यहाँ पर मैं जैसे जैसे आपको बताता चलो वैसे जैसे आप भी करते जाओ। जैसे आरपीएफ है, 2021 में इनके अचीवमेंट्स की बात हो रही है। पहला मिशन क्या है, मिशन जीवन रक्षा, इन्होंने लाइफ को बचाया। अब कभी मान लीजिए पूछ ले कि जी-, मिशन जीवन रक्षा आर्मी का है, तो नहीं, आरपीएफ का है। ये क्वेश्चन ऐसे ही बनेगा, अगर मैं इसको ऐसे करके बता दूं तो आपको याद भी आ रहेगा। सेविंग लाइफ, कई लोग होते हैं ना कि, अ, ट्रैक पे लेट जाते हैं और अपनी जान दे देते हैं, हालांकि बहुत ही कायरतापूर्ण जो है वाला निर्णय है और बहुत ही निराशाजनक चीज़ है। खैर, तो उसमें मिशन जीवन रक्षा जो है आरपीएफ का है, इसमें जान बचाते हैं ये लोग। दूसरा है मेरी सहेली, ठीक, मेरी सहेली, इसमें क्या है, जो विमेन पैसेंजर्स हैं जो कि लॉन्ग डिस्टेंस पे ट्रेवल कर रही हैं, उनकी सिक्योरिटी के लिए ये चालू किया गया किसके द्वारा, आरपीएफ के द्वारा। आरपीएफ के द्वारा ही ऑपरेशन अमानत, कई लोग के सामान छूट जाते हैं ना, अरे लगेज छूट गया और फिर जो है कैसे मिलेगा कौन मिलेगा, तो उसमें, अ, आरपीएफ का ही है ऑपरेशन अमानत, जिसमें लेफ्ट बिहाइंड जो लगेज होता है वो उन्होंने वेरीफाई करके, ये नहीं किसी को भी पकड़ा दिया, वेरीफाई करके कई लोग को दिया है। करीबन बारह हजार तीन सौ सड़सठ, अ, जो है, सतहत्तर सॉरी पैसेंजर्स को तेईस करोड़ रुपए का सामान था। बड़ी अच्छी फिगर, मतलब अंदर का सारा सामान इन्होंने जांच लिया कितने पैसे का है। खैर, तो general studies paper three science and technology. अच्छा, ये नोट्स बना के दिखाना, आप लोग बताना ये सही है क्या, ठीक है ना, कि बताओ अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, याद हो रहा है कि नहीं हो रहा है, कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अगर आ रहा है तो यार लाइक शेयर सब्सक्राइब क्यों नहीं करवाते हो यार, ये आपका अपना चैनल, मैं हमेशा बोलता हूँ, मैं तो मेहनत करूंगा ही करूंगा, मुझे तो कोई रोक नहीं सकता अब, ठीक। लेकिन मेरे साथ कितने लोग आगे बढ़कर इसको जो है, और उन सबको भी मैं बढ़ाऊंगा, ऐसा नहीं है, जितने लोग जुड़ेंगे सबके लिए काम करना है, कलेक्टिव study करनी है फॉर सक्सेस, ठीक। देखो अब general studies paper three science and technology से ले लो या फिर general studies paper one geography से ले लो, india का पहला ओपन रॉक म्यूजियम, ठीक, ओपन रॉक संग्रहालय बनाया गया। अब सिंपल सी चीज़ है, अब इसको किसने कहाँ पे बनाया गया, देखो यहाँ पे ऐसे ऐसे कर लेते हैं। भारत का पहला ओपन रॉक म्यूजियम हैदराबाद में चालू किया गया। आपका council for science, science and industrial research NGRI, ठीक है ना, national geophysical research institute Hyderabad में है, वहीं पर ये india का पहला ओपन रॉक म्यूजियम जो है इसको इनॉग्रेट किया किसने? आपके जो minister of science and technology उन्होंने इनॉग्रेट किया। सिंपल सी चीज़, बस। अलग अलग टाइप, अब रॉक का म्यूजियम है तो भाई रॉक की अलग अलग टाइप के रॉक होंगे, वो सारी चीज़ें होंगी। और कई डीपेस्ट रॉक जो है, जो कि 175 किलोमीटर तक खोजा गया है, वो भी यहाँ पर है। ये देखिए रॉक टटोल रहे हैं यहाँ पर, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। जनरल स्टडीज पेपर टू से our next topic is from international relation. देखिए collective security treaty organisation important, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक। कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन ये एक तरीके का ऑर्गेनाइजेशन, देखिए जब विघटन हो गया 1992 में यूएसएसआर का, ध्यान रखना, तब उसके बाद कई सारी जो है कंट्रीज, एक तो रशिया बना सबसे बड़ी कंट्री, और फिर उसके जो वेस्ट में कई सारी कंट्रीज बने, जिसमें सेंट्रल एशियन कंट्रीज भी थी, जैसे कि कजाकिस्तान हो गई, बेलारूस बेलारूस हो गया, ठीक, आर्मेनिया हो गया। तो ये सारी कंट्रीज जो है यूएसएसआर से अलग हो गई। तो उन्होंने जब अलग होने के बाद, जैसे कि कोल्ड वॉर के टाइम पे क्या थे, दो चीज़ें थी, नाटो, ये पूरा वैल्यूडेशन बता रहा हूँ जो यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, जो न्यूज़पेपर में नहीं दिया होता है, बहुत बेसिक चीज़ें पढ़ने के बाद मैं उसको पढ़ाता हूँ, और यही वो बेसिक चीज़ें हैं जो कि जनरल स्टडीज से वो क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है ना। तो जो चीज़ें, जो लोग खाली ये वन लाइनर आपको लोग करा रहे हैं, बिल्कुल छोड़ दो उन्हें, आगे नहीं जा पाओगे उससे। ये जो चीज़ मैं बता रहा हूँ ना, ये जो जनरल स्टडीज currentaffairs का बैकग्राउंड जनरल स्टडीज वाली चीज़ है, जो कि UPSC, UPPSC, BPSC, other state PC examination आप पूछ रहे हैं, समझे ना बात। तो जब कोल्ड वॉर के टाइम पे दो मिलिट्री ग्रुप थे, नाटो और दूसरा था Warsaw, Warsaw pact. Warsaw pact आपका यूएसएसआर का था, ये यूएसए के तरफ से था। इसमें नाटो में यूएसए, यूरोपियन कंट्रीज कई सारे थी। तो अब नाटो जब विघटन हो गया तो नाटो ने ये कोशिश कर रहा है, और जिसपे रशिया बार बार चिढ़ता भी है कि वो धीरे धीरे जो है ईस्ट की तरफ बढ़े, और जो ये कंट्रीज हैं, यूक्रेन जैसे अभी बवाल चल रहा है, उन सबको भी नाटो के अंतर्गत मिला ले और मिल भी गए हैं कई लोग तो, ठीक। तो रशिया इसका अपोज करता रहता है। तो फिलहाल जब विघटन हुआ 1992 में, डिसइंटीग्रेशन हो गया सोवियत संघ का, तो जो ये कंट्रीज थे उन्होंने अपने सिक्योरिटी को बचा जो है मजबूत करने के लिए जो इंडिपेंडेंट स्टेट्स थे उन्होंने एक एक ट्रीटी बनाई, कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी। जैसे हमने सामूहिक जो है <laughs> ट्रीटी बनाई है study करने के लिए, सक्सेस करने के लिए, वैसे उन्होंने कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी बनाई ऑर्गेनाइजेशन। तो इसके जरिए क्या है कि इन्होंने कहा कि जो लोग भी इसमें जुड़ेंगे उन लोग में कभी भी कोई भी अगर खतरा होता तो जो बाकी के जो देश हैं वो सब उसकी मदद करेंगे, ठीक, समझ में आ गई बात। तो ये सिक्योरिटी यानी मिलिट्री से संबंधित ये है। अब देखो इसका मॉस्को लेड मिलिट्री अलायंस है, और अभी ये news में इसलिए क्योंकि कजाकिस्तान में, अब कजाकिस्तान एक जो है सेंट्रल एशियन कंट्री है, वहाँ पे तेल की कीमतें जो फ्यूल्स है, खासतौर पे एलपीजी, एलपीजी जो अपने घर में लिक्विड पेट्रोलियम गैस जिसमें खाना वाना बनता है, तो उसकी जो है इन लोग ने ये बताया था कजाकिस्तान गवर्नमेंट ने कि तीन साल के बाद यानी एक जनवरी 2022 से जो पैसे, जो उनके जो दाम है वो बढ़ बढ़ जाएंगे, ठीक। ऐसा उन्होंने तीन साल पहले बता दिया था। और भाई साहब बढ़ इतने गए कि डबल हो गए अभी, और उसकी वजह से वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा उपद्रव हो गए। तो वहाँ के जो प्रेसिडेंट हैं, ठीक, कसेम जोमार्त टोकायेव, उन्होंने कहा देखो ये सब टेररिस्ट हैं, मुझे जो है ज़बरदस्ती यहाँ पर इंस्टेबिलिटी फैला रहे हैं। तो इन्होंने एकाएक तुरंत पहली बार ये चीज़ यूज़ हो रही है आफ्टर द इट्स मेकिंग कि इन्होंने कलेक्टिव सिक्योरिटी ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन के अंतर्गत मदद मांगी कि भाई साहब आओ और हमारी मदद करो, ठीक। तो इसी पे जो है मॉस्को लेड मिलिट्री अलायंस ने अपने कुछ जो है वो भेजे हैं आपके सोल्जर्स और इनकी मदद करने के लिए, जो गवर्नमेंट बिल्डिंग्स पे जाके धावा बोल रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा जो उपद्रव मचा रहे हैं उनके ऊपर, ठीक। तो अभी तक जो है मोस्ट स्टेबल ये माना जाता था कजाकिस्तान को, एनर्जी में काफ़ी रिच है और सेंट्रल एशिया में काफ़ी ज़्यादा, लेकिन यहाँ फ्यूल प्राइसेस की वजह से यहाँ पे अनरेस्ट हो गया, ठीक। इन्होंने प्रेसिडेंट जो कजाकिस्तान के हैं उन्होंने रशिया से आ, कहा कि भाई साहब ये सी एस टी ओ के अंतर्गत हमारी मदद करो, और जो बाकी के five other ex Soviet state हैं उन्होंने मिलके ये कहा, जो मतलब सी एस टी ओ में ये बाकी और भी फाइव अदर एक्स सोवियत, मतलब सोवियत से जो हट जो टुकड़े हो गए थे तो जो स्टेट्स बने थे उनका मिलके बनता है। बताऊंगा कौन कौन से इसमें कंट्रीज हैं। तो उन्होंने ये कहा प्रेसिडेंट ने कि ये टेररिस्ट ग्रुप है जो कि इनको ट्रेनिंग बाहर से मिली और ये हमारे खिलाफ काम कर रहे हैं, तो सी एस टी ओ आओ हमारा बचाव करो, ठीक। सी एस टी ओ एक इंटर गवर्नमेंटल यानी कि अंतर सरकारी मिलिट्री अलायंस है ये, ठीक। और इसका कोई मतलब डेवलपमेंट और इससे संबंधित नहीं, मिलिट्री अलायंस है। देखो इस तरीके से सोल्जर्स आते हैं, बचाव करते हैं। और इसमें जो कुछ पोस्ट सोवियत स्टेट्स हैं उन्होंने इसको ज्वाइन किया था। कौन कौन सी इसकी मेंबरशिप है? Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Russia, Tajikistan. अब देखो सेंट्रल एशियन कंट्रीज हैं, अब आपको याद कैसे करना है? याद ऐसे करना है कि वो कौन सी सेंट्रल एशियन कंट्रीज है जो इसमें नहीं है। उज्बेकिस्तान ने उज्बेकिस्तान ने छोड़ दिया था इसको कुछ साल पहले, और फिर तुर्कमेनिस्तान, ये दोनों नहीं है। उसके अलावा कौन से हैं जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज के बाहर हैं और इसमें है? बेलारूस और आर्मेनिया। तो ए बी याद कर लो, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, और ये बस याद रखो उज्बेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान नहीं है, तो नहीं वाले से ज़्यादा याद आता है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मॉस्को, रशिया में, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है बहुत ही सिंपल। देखिए प्रधानमंत्री जी जा रहे थे पंजाब में रैली करने और बीच में सिक्योरिटी का लैप्स हुआ। सिक्योरिटी कौन देखता है? नज़दीकी सिक्योरिटी देखता है स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप एसपीजी, लेकिन ओवरऑल जो सिक्योरिटी जिस स्टेट में जाते हैं उस स्टेट की जिम्मेदारी होती है। तो जो लैप्सेस हुए उसके लिए जांच करने के लिए आपकी होम मिनिस्ट्री ने, जो कि आंतरिक सुरक्षा की देखरेख करता है, होम मिनिस्ट्री ने एक कमेटी बनाई है। कमेटी किसकी अध्यक्षता में जो है काम करेगी? सुधीर कुमार सक्सेना। याद रखो, पूछ सकता है, बहुत जरूरी है, बहुत ज्यादा लाइट में है। सुधीर कुमार सक्सेना 3 मेंबर की कमेटी है। ये सेक्रेटरी सिक्योरिटी के हैं और कैबिनेट सेक्रेटरीट में, ठीक है। और इसके अलावा Balbir Singh joint director IB हैं और एस सुरेश आईजी है एसपीजी में, ठीक है, आईसीजी इंटेलिजेंस ब्यूरो, सब लोग मिलके सुधीर कुमार सक्सेना की अध्यक्षता में वाली कमेटी बन रही है। प्रधानमंत्री जी के लैप्सेस जो हुए थे अभी सिक्योरिटी में, उससे संबंधित है। रिपोर्ट जल्दी ही वापस जो है देंगे, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है general studies paper 1, art and culture, sports से संबंधित। देखिए, भारत का पहला बहुआयामी एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्सपेडिशन, भारत का पहला बहुआयामी यानी कि multi dimensional adventure sports expedition का जो है अभी अभियान, ये इसको रक्षा मंत्री जो है हमारे, उन्होंने फ्लैग इन किया। india का पहला जो है बहुआयामी एडवेंचर स्पोर्ट्स एक्सपेडिशन, ठीक, जिसको कि कंडक्ट किया था नीमस ने, कहाँ पर? फ्रांस में, ठीक है। तो ये फ्रांस में ये हो रहा है। तो ये इसको कौन कंडक्ट करा रहा है? National Institute of Mountaineering and Allied Sport France में करा रहा है। इसमें मल्टी डायमेंशनल एडवेंचर स्पोर्ट्स होंगे। अब एडवेंचर की फोटो आपको दिखाएं तो मजा आएगा, ठीक। देखो ये देखो लिखा हुआ, नीमस भी लिखा हुआ, एडवेंचर स्पोर्ट्स हो रहे हैं, बर्फ में जाके जो है खेला खेल रहे हैं लोग, ठीक है ना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर कराई गई हैं। और एक्सपेडिशन कंडक्ट हुआ था, कंडक्टेड इन नवंबर 2021, और टीम को जो है किसने लीड किया था? डायरेक्टर नीमस कर्नल सरफराज सिंह ने लीड किया था। 12 लोग थे, 8 आर्मी के पर्सन थे, 4 जो है अरुणाचल प्रदेश के यूथ थे। एक्सपीडिशन टीम ने जो है करीबन दो ढाई सौ किलोमीटर विंटर ट्रैकिंग करी एल्प माउंटेन में, ठीक, और Tour de Mont Blanc trek में जो कि फ्रेंच, स्विस और इटालियन एल्प्स में है। माउंट ब्लांक जो है इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं। माउंट ब्लांक का मतलब होता है वाइट माउंटेन, ठीक, सफ़ेद पहाड़, और ये हाईएस्ट माउंटेन है एल्प्स में, ठीक है ना, एंड यूरोपियन यूनियन में, ठीक है। और इसकी जो हाइट है वो सी लेवल से ऊपर है, 4807 मीटर। ये सेकंड मोस्ट प्रोमिनेंट माउंटेन है पूरे यूरोप में माउंट एल्ब्रस के हिसाब से। माउंट एल्ब्रस जो है आपका रशिया में है, ध्यान रखना, ठीक, रशिया में। तो रशिया और यूरेशिया, मतलब यूरेशिया में अगर बोला जाए तो ये सबसे ऊपर हो गया। उसके बाद एल्प्स जो पूरी तरीके से आपका यूरोप में है, तो वो हाईएस्ट माउंटेन हो जाएगा आपका यूरोप में, ठीक। माउंटेन जो है स्टैंड करता है ओस्ता वैली इटली, सोवोई हॉय सोवोई फ्रांस में। कौन सा? एल्प्स की बात हो रही है, ठीक। मैपिंग जरूर करिए, क्वेश्चन पूछ सकता है, इस तरीके के news में भी आ रहे हैं तो क्वेश्चन जरूर बनेगा। और देखो मैंने अभी जो जनरल स्टडीज पेपर एनालिसिस कर रहा हूँ मैं इसकी, उसमें आपने देख रहे हो यार कि भाई साहब currentaffairs से ही संबंधित क्वेश्चन जनरल स्टडीज़ के भी आ रहे हैं। तो ये इसीलिए मैं कहता हूँ उससे संबंधित बैकग्राउंड पढ़ो, उससे संबंधित मैं आपको पढ़वाता भी हूँ, जैसे अभी वर्ल्ड वॉर का बताया, कोल्ड वॉर का बताया, ठीक। तो इस तरीके से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे। General studies paper 3 environment, तीसरा नेशनल वाटर अवार्ड, ठीक, तो कौन भैया वाटर अवार्ड तो कौन देगा? यूनियन मिनिस्टर ऑफ जल शक्ति ही देंगे, ठीक। गजेंद्र सिंह शेखावत जी, इन्होंने तीसरा नेशनल राष्ट्रीय वाटर अवार्ड दिया। कौन सा बेस्ट स्टेट आया? यूपी पीसीएस के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये करंट अफेयर। उत्तर प्रदेश को बेस्ट स्टेट कैटेगरी चुना गया है, पहला प्राइज दिया गया है। उसके बाद राजस्थान है, फिर तमिलनाडु है। तो पहले नंबर पे यूपी, फिर राजस्थान, फिर तमिलनाडु, ठीक। तो ये तीनों जो है आपके बेस्ट स्टेट में आए हैं कैटेगरी में, स्टेट की कैटेगरी में नेशनल अवार्ड दिया गया है। पहला जो नेशनल वाटर अवार्ड दिया गया था वो 2018 में दिया गया था। इसमें भाई वही है कि स्टार्टअप के साथ में जुड़ो और पॉलिसी मेकर जुड़ते हैं, वाटर से संबंधित जो भी रिसोर्सेज हैं, जो भी चैलेंजेस हैं, उनको बेस्ट प्रैक्टिसेस से सोल्यूशन ढूंढो। अब इसमें आ, कई सारी चीज़ें जो डिपार्टमेंट ऑफ वाटर रिसोर्सेज जो है उन्होंने सत्तावन अवार्ड दिए स्टेट को, ऑर्गेनाइजेशंस को भी, जो संगठन जुड़े हुए हैं उनको, इंडिविजुअल्स को दिए गए ग्यारह कैटेगरी में, ठीक। सत्तावन अवार्ड ग्यारह कैटेगरी में, ये सारी कैटेगरी दी गई, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। बस जैसे संगठन की बात हो रही तो एनजीओ भी इसमें होते हैं, ये सारी चीज़ें देखने वाली हैं। बैकग्राउंड अगर आप देखो तो इसमें india के करंट वाटर रिक्वायरमेंट जो है अभी देखा जाए तो 1100 बिलियन क्यूबिक मीटर प्रति साल है, ठीक, जिसको ये देखा जा रहा है कि चौदह बिलियन क्यूबिक मीटर हो जाएगी 2050 तक। भारत में दुनिया की 18 परसेंट जो है जनसंख्या रहती है, लेकिन भारत के पास सिर्फ 4 परसेंट ही वर्ल्ड रिन्यूएबल वाटर रिसोर्सेज हैं। तो जनसंख्या 18 और दुनिया के जो रिन्यूएबल वाटर रिसोर्सेज, मतलब रिन्यूएबल मतलब वो फिर से जो है आपके पास आ जाती हैं पानी, मतलब ऐसा नहीं है कि एक जीवन के बाद ही किसी के पास आ जाए, तो सिर्फ चार परसेंट है। तो हमारे पास पहले से ही किल्लत है, तो हमें इन चैलेंजेस को निपटने के लिए वाटर के संबंधित जो है जो लोग काम कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, उनको रिवॉर्ड रिकॉग्निशन तो दोगे ना, तो इसीलिए ये अवार्ड्स रखे जा रहे हैं। Department of water resources, river development and Ganga rejuvenation, ministry of Jal Shakti के अंतर्गत ये आता है, ठीक। और इसमें कई सारी जो है गवर्नमेंट का विजन जो है जल समृद्धि भारत, उसको पाने के लिए स्टेट डिस्ट्रिक्ट और उन सबको उनके अच्छे काम के लिए रिवॉर्ड रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, ठीक है। अगला जो हमारा टॉपिक है general studies paper two health issues. देखिए national TB elimination programme, TB उन्मूलन प्रोग्राम, ठीक, इंपॉर्टेंट है। देखो ये टीबी जो है आपका कई सालों से चल रहा है, इसमें कोई नई ड्रग आ जाती है तो इंपॉर्टेंट हो जाती है। जैसे मुझे याद है रैम्फी रैमिफिसिपिन करके और आइसोनियाजिड, ये दो नई ड्रग्स आई थी जब, तो तुरंत ही UPSC ने उस साल वाला क्वेश्चन पूछ भी लिया था, बताइए कि कौन कौन ये ड्रग टीबी से संबंधित कौन से ड्रग्स हैं, चार ऑप्शन दे दिए थे prelims में। तो ये चीज़ें पढ़ो, ठीक, पढ़ो, याद रखो, जो मैं चीज़ें बताता हूँ कि भाई साहब इस पर फोकस करो, तो वो चीज़ें ही आपको देखना क्वेश्चन में दिखाई देंगी और दिखाई पड़ भी रही हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। National tele TB elimination programme, TB उन्मूलन प्रोग्राम की बात हो रही है। इंडियन ऑयल ने कमिट किया है, जो इंडियन ऑयल आपका ये जो पेट्रोल पंप वाली कंपनी जो है, उसने कमिट किया कि हम सपोर्ट करेंगे नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम को india में, ठीक। इसके थ्रू जो है जो भी पर्यावरण चाहिए, एनवायरनमेंट चाहिए, जो भी चीज़ें हो सकती है, city coordination committee, district health society, technical support group, इन सब में हम मदद करेंगे। अब देखो इसमें इन्होंने कहा है कि कहाँ कहाँ मदद करेंगे, उत्तर प्रदेश की 75 डिस्ट्रिक्ट में, ठीक, और पंजाब की 23 डिस्ट्रिक्ट में, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कितनी डिस्ट्रिक्ट है अच्छा बताइएगा, 75 ही है, ठीक है। तो ये अब देखो ये भी यूपीपीसीएस से, से में जो है क्वेश्चन ये आ सकता है कि भैया बताइए नेशनल टीबी एलिमिनेशन प्रोग्राम में कौन सी संस्था ने, और ये ऐसा पूछता है फैक्चुअल क्वेश्चन जो है ये मदद करने के लिए जो है सपोर्ट देने के लिए बोला है, तो उसमें बताएगा बी पी एल, ठीक, भारत नहीं सॉरी बी पी सी एल, ठीक है ना, Bharat petroleum corporation, Hindustan petroleum हो गया, इंडियन ऑयल हो गया, ठीक। इसके अलावा बता देगा कुछ और, एस आर बता देगा। तो आपने नहीं पढ़ा है या फिर मैंने आपको जब यहाँ पे बोल रहा हूँ इस पर फोकस करो तब भी नहीं सुना है तो फिर आप नहीं कर पाओगे। तो ये चीज़ है। तो इन्होंने इंडियन ऑयल ने पंजाब, अब चूंकि यहाँ पे इलेक्शन हो रहे हैं तो भाई साहब इसलिए वाली सारी स्कीमें आ रही हैं, ठीक। तो प्रोग्राम की जो की ऑब्जेक्टिव है उसमें यही है कि सारे जितने भी पॉपुलेशन है यूपी और पंजाब में, उसको हर तीन साल में टेस्ट करो, स्क्रीन करो कि टीबी तो नहीं है। और टीबी अगर है मतलब उनके अंदर पाई जाए, क्योंकि टीबी का सिस्टम ये है कि पहले ही डिटेक्ट हो जाए तो ज़्यादा आसान रहता है, नहीं तो बड़ी दिक्कत जानलेवा भी हो सकती है टीबी, ठीक है। और 2018 में जो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं उन्होंने टारगेट रखा था टीबी को एंड करने का। अब देखो ये टारगेट याद रखना, टीबी को एंड करने का टारगेट भारत का है 2025, लेकिन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में कब का टारगेट है 2030। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल खाली india के लिए नहीं है ना, पूरे वर्ल्ड के लिए। india का जो टीबी को एंड करने का टारगेट है पूछ सकता है 2025 है, ठीक। तो याद रखना इसे। और इसके अलावा जो प्रधानमंत्री जी का विजन है, ठीक, उसको फुलफिल करने के लिए इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, ठीक, जिसमें ministry of petroleum natural gas, ये सब लोग मिलके टीबी मुक्त भारत को जो है जन आंदोलन बनाने की कोशिश कर रहे हैं। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ भी इसमें जुड़ी हुई है। उत्तर प्रदेश की जनता जो है आपकी सबसे ज़्यादा है पूरे भारतवर्ष में। सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन किसकी है? उत्तर प्रदेश की है। सबसे ज़्यादा एरिया वाइज कौन सा स्टेट है? राजस्थान, ठीक। तो याद रख-, याद रखिएगा उत्तर प्रदेश 2020 में देखा जाए तो ये जनसंख्या करीबन 23.4 करोड़ है और इसमें इसके यहाँ पर भारत में सबसे ज़्यादा लोगों को टीबी भी होती है। हाईएस्ट शेयर है ट्यूबरक्लोसिस का नोटिफिकेशन का india में, कहाँ पर? यूपी में। तो यूपी में इसमें भी अव्वल है। पंजाब में जो है टीबी इसलिए ज़्यादा है क्योंकि बहुत सारे लेबर वहाँ जाते हैं, माइग्रेंट कर, माइग्रेशन करके प्रवासी मजदूर वहाँ जाते हैं, काम करते हैं। तो इस तरीके से टीबी का वहाँ पे भी हमें ध्यान रखना चाहिए कि वहाँ से फैले ना वहाँ पे जाके, ठीक। ट्यूबरक्लोसिस देखो ये एयर बॉर्न होता है, मतलब एयर के थ्रू ये फैल जाता है, संक्रमित है, ट्रांसमिशन इसमें आसान होता है। कौन सा बैक्टीरिया इसमें काम करता है? माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस, ठीक।
और ये जो है आपका ड्रॉपलेट देखिए कफ के थ्रू स्नीज के जरिए एक, एक से दूसरी जगह जा रहा है, ठीक है, ये चीज़ है। अच्छा, एक बड़ी अच्छी news अभी हम लोगों ने पीछे आप पढ़ी थी कि कोरोना से संबंधित भारत में काफ़ी बढ़िया चल रहा है, कोवावैक्स आ गई है और क-, दो वैक्सीन आई थी, नाम बताइएगा। और एक मैंने बताई थी कि एंटीवायरल कोविड नाइन्टीन से निपटने के लिए एंटीवायरल मोलनुपिराविर, ये एक टैबलेट मतलब ड्रग भी आ गई है, ठीक, एंटीवायरल ड्रग है, यूएसए कंपनी मर्क और रिजबैक ने इसको बनाया। तो इसको जो है अप्रूव कर दिया गया था कि हाँ भाई साहब खा सकते हो, लेकिन आईसीएमआर जो कि अप्रूव करता है, रिकमेंड करता है कि ट्रीटमेंट में कोविड नाइन्टीन से आप, आपने ये चीज़ नोटिस करी होगी, कोविड नाइन्टीन से अभी अप्रूवल भी जो हुआ था कोवावैक्स इन सब वैक्सीन का, तो इसको अप्रूव कौन करता है? आईसीएमआर करती है। कभी इसको ध्यान दिया कि नहीं दिया? तो Indian Council of Medical Research ने ये, ये अप्रूवल देती है, रिकमेंडेशन देती है कि भाई ट्रीटमेंट के लिए चालू करो इसको, ठीक, देना चालू करो, तब जो है सरकारी जो डॉक्टर हैं लोग जो है वाली ड्रग दे सकते हैं, ठीक, ये रूल्स एंड रेगुलेशन है। तो अभी पीछे अप्रूवल तो मिल गया था इसको, क्या नाम है आपका, एंटीवायरल ड्रग मोलनुपिराविर को, लेकिन आईसीएमआर ने इसको मना कर दिया है। अभी एक हफ्ता नहीं हुआ, अभी हम लोगों ने currentaffairs में पढ़ा भी था, उन्होंने कहा देखिए इसमें कई सारे मेजर सेफ्टी कंसर्न है इस ड्रग में, तो हम इसको यूज़ के लिए रिकमेंड नहीं करते हैं, ठीक, ट्रीटमेंट के लिए नहीं दिया जाएगा। मोलनुपिराविर जो है ये कोविड नाइन्टीन के लिए ड्रग है, हालांकि इसको इन्फ्लुएंजा, ठीक है ना, इन्फ्लुएंजा के इलाज के लिए बनाया गया था, और इसको कोविड नाइन्टीन में भी ऐसा नहीं कि जो जिस जो बहुत ही ज़्यादा खतरे में उसको नहीं, जो जिसको माइल्ड या फिर शुरुआती दिनों में जो है अगर दवाई देनी है, एंटीवायरल ड्रग देनी है, तब आप मोलनुपिराविर दोगे, माइल्ड और मॉडरेटली इल कोविड का जो पेशेंट है, ठीक, मतलब मान लीजिए जब उसको हुआ तो पाँच, पहले पाँच दिनों में इसको दे दो, तब काम कर जाएगी, इन्फेक्शन, इन्फेक्शन से रोक लेगी, ठीक। ये पिल जो है फर्स्ट फ्यू, फ्यू थेरेपेटिक थी जिसमें कोविड नाइन्टीन वालों को देना था। और ये अच्छा मोलनुपिराविर जो है india में तो हुआ, उससे पहले यूके, यूनाइटेड किंगडम नवंबर में, और अभी यूएस ने भी इसको क्लियर कर दिया था, ठीक, लेकिन अभी आईसीएमआर ने मना कर दिया है। उन्होंने कहा कि दो रीज़न है, एक तो इसकी प्रभावशालीता इतनी ज़्यादा है नहीं, और दूसरी चीज़ है इसमें कुछ पोटेंशियल साइड इफेक्ट भी है, कुछ संभावित दुष्प्रभाव प्रभाव भी है, जिसकी वजह से हम इसको अलाउ नहीं कर रहे हैं ट्रीटमेंट के लिए, ठीक। और both were taken into account by drug regulating agencies while approving them. हालांकि जब ड्रग रेगुलेट करने वाली जो एजेंसी जब उसको अप्रूव कर रहे थे तब इन दोनों चीज़ों को उन्होंने अपने <laughs> मतलब देखा था कि हाँ यार ठीक है, लेकिन आईसीएमआर ने तो बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट वाली चीज़ हो गई कि एक एजेंसी बोल रही है कि हाँ ठीक है, दूसरी बोल रही है कि नहीं ठीक है। खैर, तो इस पे इस तरीके के जो ये होते ना वाद विवाद वाली चीज़, तो इस पर UPSC बड़ा जागृत हो जाता है, वो पूछ लेता है और मेंस में क्वेश्चन पूछेगा सीधे, ठीक। तो उसको ध्यान रखिएगा। बाकी prelims में मोलनुपिरवीर कहाँ से बनी है, किसने बनाई, ये सारी चीज़ें जो facts मैंने आपको बताया वो याद कर सकते हैं। देखिए UPPSC स्पेशल जो है आपके लिए general studies paper one art and culture में जो हमारा टॉपिक है आज का, वो ये है कि प्रसाद स्कीम आप लोग को पता है चल रही है। प्रसाद स्कीम क्या है कि जो भी पिलग्रिमेज वाले, तीर्थ यात्रा वाले, जो तीर्थ यात्रा वाली जो जगहें हैं वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर टूरिज्म से संबंधित, ठीक, वहाँ के हेरिटेज को और बेहतर बनाना, फैसिलिटेशन करना, सुविधाजनक बनाना, तो इसके लिए एक स्कीम चलाई गई प्रसाद स्कीम। 2015 में मेरे ख्याल से चलाई गई थी, 2014-15 में चलाई गई थी, ठीक। तो इसी स्कीम के अंतर्गत जो कि मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के, के द्वारा चलाई जाती है, इसी के द्वारा देखो एक और स्कीम है हृदय स्कीम। हृदय स्कीम टूरिज्म मिनिस्ट्री के अंतर्गत नहीं आती है। आप लोग कमेंट करके बताना है कि कौन से मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। प्रसाद स्कीम जो है ये टूरिज्म मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है। तो इन्होंने अभी जो मिनिस्टर हैं टूरिज्म के, उन्होंने इनॉग्रेट किया गोवर्धन मथुरा में प्रसाद के प्रोजेक्ट, प्रसाद स्कीम गोवर्धन मथुरा उत्तर प्रदेश में, ठीक। इसका नाम है, प्रोजेक्ट का नाम है डेवलपमेंट ऑफ गोवर्धन मथुरा, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा कि अभी मान लीजिए पूछ ले कि लेटेस्ट बताइए कौन सा प्रोजेक्ट चालू किया गया प्रसाद स्कीम में, तो वो मथुरा में चालू किया गया गोवर्धन नाम से, ठीक। इसमें क्या क्या बनाया जाएगा, मल्टी लेवल कार पार्किंग बनाई जाएगी, मतलब जैसे बहुमंजिला जो है कार आप खड़ी कर सकते हो, दस मंजिले पे कार खड़ी है, सोचो यार मजा आ जाएगा, ठीक। तो क्लॉक रूम हो गया, टॉयलेट, ये सारी चीज़ें यहाँ पे बनाई जाएंगी। वही चीज़ है जो तीर्थयात्री आए, जो टूरिज्म आए, उनको फैसिलिटी मिले, वो ज़्यादा से ज़्यादा टूरिज्म को बढ़ावा मिले, ये चीज़ है, ठीक। नेशनल मिशन, इसका फुल फॉर्म समझ लेते हैं, national mission on pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive, PRASAD. ये सेंट्रल सेक्टर्स की यानी कि पूरी तरीके से पैसा केंद्र के द्वारा दिया जाता है, राज्य सरकार से कोई पैसा नहीं लिया जाता है। ये वाले पॉइंट ध्यान रखिएगा। इस स्कीम को लॉन्च किया गया है, लॉन्च किया गया था प्रधानमंत्री द्वारा मिनिस्ट्री ऑफ टूरिज्म के अंतर्गत 2014-15 में। इसमें फोकस ये है कि इंफ्रास्ट्रक्चर, जो अवसंरचना है, टॉयलेट बनाओ, पार्किंग बनाओ, ये सारी चीज़ों का इसमें विकास करना था, और ताकि पिलग्रिमेज, तीर्थ यात्री और हेरिटेज टूरिज्म बढ़ सके, मल्टीप्लायर इफेक्ट हो, इससे आप प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार भी मिले, ठीक। इसमें यही है कि वर्ल्ड क्लास का इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट बना, मतलब बनाना है, और जो है फैसिलिटेशन सेंटर बनाओ कि भाई टूरिस्ट जो है उसको फैसिलिटेट कर सको, हाँ कौन सी चीज़ कहाँ पे क्या होना है क्या नहीं होना है। पब्लिक कन्वीनियंस जैसे कि टॉयलेट्स और ये सब हो गया, parking, light show, sound illumination, ये सारी चीज़ें जो है प्रसाद स्कीम के अंतर्गत अब गोवर्धन मथुरा में भी करी जा रही हैं। लेटेस्ट UPPSC के लिए इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर थ्री इकोनॉमी। देखिए स्टार्टअप india इनोवेशन वीक, आपको मालूम है स्टार्टअप india क्या है, उद्यमिता एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने के लिए जो भी लोग उद्यमिता की तरफ बढ़ना चाहते हैं उनके आइडिया को फैसिलिटेट करना, वित्तीय सहायता देना, ठीक, उन, उस आइडिया को मतलब क्या डॉक्यूमेंट्स हैं, क्या रजिस्ट्रेशन होना चाहिए, वो सारी चीज़ें करना, तो उसके लिए स्टार्टअप india जो है हमारा प्रोग्राम है, ठीक है। अब उसी संबंधित और एक वीक, एक सप्ताह मनाया जाता है, इनोवेशन वीक मनाया जाता है, ताकि जो है कई सारे सारे जितने स्टार्टअप, स्टार्टअप india से जुड़े हुए लोग हैं वो सब आएँ, बातचीत करें और जो भी प्रॉब्लम चैलेंजेस है उनको सोल्यूशन निकाले। यही सब होता है सम्मेलन में यार, कुछ नहीं है। बस हमें जो चीज़ें याद रखनी है वो क्या है कि भाई साहब किस मिनिस्ट्री ने करी, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ, department of promotion of industry and internal trade DPIIT किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत है? मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंतर्गत, ठीक। इन्होंने ऑर्गेनाइज किया, कब से कब तक? 10 जनवरी से 16 जनवरी तक ऑर्गेनाइज करना है इनोवेशन वीक। तो ये वीक भी पूछ सकता है स्टेट पीसीएस वाले एग्जामिनेशन में, ये वीक भी पूछ लेता है। और ये वर्चुअल इनोवेशन सेलिब्रेशन है, मतलब सब लोग अपने घर पे बैठ के ऑनलाइन देखेंगे, ठीक। और पचहत्तरवां इंडियन इंडिपेंडेंस जो हमारा है, आज़ादी का अमृत महोत्सव, उसके अंतर्गत किया जा रहा है। इसमें ये शोकेस किया जाएगा कि कैसे फैलाव हुआ है एंटरप्रेन्योरशिप का india में स्टार्टअप india के अंतर्गत, ठीक। स्टार्टअप india इनोवेशन वीक में यही है, कई सारे सेशन होंगे, मार्केट एक्सेस कैसे किया जाए, इंडस्ट्री लीडर मिलेंगे, बेस्ट प्रैक्टिसेस जो मैंने आपको बताया, वहीं बोल बच्चन वाली सारी बातें होती हैं इसमें। और जो प्रोग्राम है ये ब्रिंग करता है टुगेदर, पॉलिसी मेकर आके बैठेंगे, इन्वेस्टर, स्टार्टअप सब लोग आके और रजिस्टर करेंगे अपने आप को पोर्टल पे और इसको आगे बढ़ाएंगे इनोवेशन वीक को, ठीक। Startup idea, strategy, success, growth, incubation centre, planning, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत होती हैं, ठीक। क्या डेट है वो ध्यान रखना, 10 से 16, और कौन सी मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट इसको करा रही है वो, ठीक। UPPSC से संबंधित और एक और इंपॉर्टेंट जो currentaffairs आज का हमारा ये है वो है वाराणसी एग्री एक्सपोर्ट हब। देखो वाराणसी जो है आपका प्रधानमंत्री जी का निर्वाचन क्षेत्र भी है, ठीक, एमपी जहाँ वहीं से बने हुए हैं वो, ठीक। अब इसको जो है एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ का एक्सपोर्ट का हब बनाना है। तो अब आपको पता है एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ को एक्सपोर्ट करना है तो कौन सी संस्था बीच में आती है? अपेडा, ठीक। नाम ही में देखो लिखा हुआ है एग्रीकल्चरल एंड प्रोसेस्ड फूड, यानी प्रसंस्कृत खाद्य प्रोडक्ट एक्सपोर्ट डेवलपमेंट अथॉरिटी। तो अपेडा तो आएगा ही आएगा जब भी एक्सपोर्ट हब की बात होगी। साथ ही साथ ट्रेड से संबंधित कौन सी मिनिस्ट्री होती है, जो आयात निर्यात, भाई एक्सपोर्ट हो रहा तो आप निर्यात कर रहे हो ना, वो कौन सी मिनिस्ट्री है? Ministry of culture commerce and industry. तो इन दोनों के क्लोज कोलैबोरेशन से, अपेडा के और ministry of commerce and industries के, इन्होंने यहाँ पे कई सारे जो बाहर, अगर आप देखो उत्तर प्रदेश का, ठीक है ना, तो इस तरीके से जो रीजन है पूर्वांचल का, ठीक, पूर्वांचल का जो रीजन है वो लैंड लॉक्ड है, वाराणसी हो गई, इलाहाबाद हो गई, सारी चीज़ें लैंड लॉक्ड है, मतलब कि ओशियन से डायरेक्टली वो कहीं पे भी टच नहीं करता है। लेकिन फिर भी यहाँ पर ये गंगा रिवर है, यहाँ की मिट्टी बहुत उपजाऊ है, तो इसको हम क्या है कि एक्सपोर्ट हब बनाना चाहते हैं। देखो जो तटीय क्षेत्र में कोस्टल एरियाज में होती हैं जगहें, वहाँ से एक्सपोर्ट करना आसान होता है। Mumbai is a very good export hub because वो जो है समुद्र से सटा हुआ है, ठीक है, अरेबियन सी में। Kolkata is a good hub क्योंकि वो समुद्र से सटा हुआ है बे ऑफ बंगाल में। लेकिन वाराणसी किसी समुद्र से सटा तो नहीं हुआ है, तो तब भी लेकिन उसको हम लोग ये प्रमोट कर रहे हैं कि भाई साहब railway वहाँ तक पहुँचाई जाए, कॉरिडोर पहुँचाई जाए, ठीक, और वाटरवेज के जरिए, जैसे नेशनल वाटरवे वन जो है हमारा है हल्दिया के जरिए वहाँ से जो है कंटेनर चले जाएँ। तो उसको लैंडलॉक्ड होने के बावजूद भी जो है एक एक्सपोर्ट हब बनाने का पूर्वांचल एरिया को जो है ये इन्होंने ठानी है, और इसी में इसको बोल रहे हैं वाराणसी एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट हब। समझ में आ गई पूरी चीज़ मैंने आपको यहाँ पे बताई है ज्योग्राफी संबंधित। अब अपेडा ने कुछ पोटेंशियल डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे जो है उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल रीजन में देखें, जैसे कि वाराणसी, मिर्जापुर, आजमगढ़, प्रयागराज, गोरखपुर, बस्ती, गाजीपुर, जौनपुर, चंदौली और संत रविदास नगर। यहाँ पे इन्होंने बोला है कि वाराणसी एग्री एक्सपोर्ट हब के अंतर्गत पूर्वांचल रीजन में इन एरिया से एक्सपोर्ट एग्रीकल्चर को, कमोडिटीज़ को एक्सपोर्ट करने का अच्छा जो है चांस है, अच्छा पोटेंशियल है। ठीक, एक्टिव इंटरवेंशन अपेडा की वजह से अभी बीस हज़ार मैट्रिक टन का एग्री प्रोड्यूस एक्सपोर्ट हुआ पूर्वांचल रीजन से पिछले छः महीनों में। पाँच हज़ार तो फ्रेश सब्जियां गई और पंद्रह हज़ार जो है सीरियल गए। कहाँ गए? अच्छा लोकेशन भी समझो, पूर्वांचल एरिया से गए, कहाँ गए? वियतनाम, गल्फ कंट्रीज, जो खाड़ी वाली कंट्रीज है, जैसे आपकी ये ईरान, इराक, ठीक है ना, ये सारी चीज़ें जो सऊदी, तो ये सारे आपके आएंगे। नेपाल और बांग्लादेश में ट्रांसपोर्ट किया गया है। वाराणसी के बारे में समझ लेते हैं, ये एक मैदानी क्षेत्र है, ठीक है ना, रिवर गंगा के मैदानी क्षेत्र है ये। फ्लड प्लेन्स में काफ़ी जो मृदा है, जो मिट्टी है, काफ़ी न्यूट्रिशनल है और इसकी वजह से काफ़ी फर्टाइल भी है। और यहाँ पे चलिए अब इसको जो हमने नोट्स आपके लिए बनाए हैं आज फिर से दिखा रहा हूँ मैं, उसको देख लेते हैं। देखिए एक्सपोर्ट पूर्वांचल रीजन को करना अपेडा और ministry of commerce and industry कर रहे हैं इसको। वाराणसी को एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट हब बनाना चाहते हैं। कई सारे डिस्ट्रिक्ट भी अपेडा ने यहाँ पे पॉइंट आउट किए हैं यूपी के पूर्वांचल रीजन में, वो हमने ऊपर बता दिए हैं। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और अपेडा, ठीक। वाराणसी एक लैंड लैंडलॉक्ड है, फिर भी इसको एक्सपोर्ट हब हम बना सकते हैं रोड के जरिए, वाटरवे के जरिए। गरवा गंगा रिवर प्लेन्स में है ये, ताकि तभी इस, इसकी मिट्टी जो है बहुत ज़्यादा फर्टाइल है। ये वाराणसी में कई सारे इंस्टीट्यूट भी हैं वर्ल्ड वर्ल्ड क्लास, जैसे कि आपका I I V R institute of vegetable research, दूसरा इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक। और इसका जो है दुनिया का जो राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट है, दुनिया का जो वर्ल्ड का अगर देखा जाए तो वो कहाँ पर है, फिलीपींस में है। एक बार कंफर्म करके बताना, ठीक है, मैंने इसको पढ़ रखा है, मुझे याद आया वैसे ही। और बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी भी आपकी वाराणसी में है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर इंपॉर्टेंट थी इस वाले जो है currentaffairs संबंधित। अगला जो हमारा टॉपिक है इकोनॉमी जनरल स्टडीज पेपर थ्री संबंधित, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। देखो इन, इन, पहले आप लोगों को याद होगा कि मम्मी पापा लोग कहते थे कि भैया जो भी सामान लेना वो आई एस आई मार्का होनी चाहिए। मार्का मतलब ये क्या है कि एक संस्था है, एक इंस्टीट्यूशन है, जो भी सामान निकल रहा है, गैस स्टोव निकल रहा है, कुकर निकल रहा है, सब में देखते थे ना आई एस आई मार्का होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए। तो उसमें हमें ये पता होता था कि हाँ इस संस्था ने ये सारी चीज़ें देख ली हैं जो मानक तय किए गए हैं, ठीक। इंडियन आई एस आई क्या होता था, इंडियन स्टैंडर्ड इंस्टीट्यूशन, उन स्टैंडर्ड्स के थ्रू ये पास होने के बाद ही ये प्रोडक्ट आया, तो ये प्रोडक्ट ज़्यादा रिलायबल है। तो एक तरीके से उपभोक्ता का जो है आसान होता था काम, ठीक। तो लेकिन ये जो आईएसआई थी उन्नीस सौ सैंतालीस में आई थी, लेकिन 2016 में इसको हटाकर ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड्स एक नई संस्था बनाई गई, बनाई गई, वैधानिक संस्था है, निकाय है, क्योंकि ये एक, एक एक्ट आया था bureau of Indian standard act 2016, उसके अंतर्गत बनाया गया था, ठीक। और ये कब फोर्स में आया था, 12 अक्टूबर 2017 में। लेकिन जो ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड है इसका एग्जिस्टेंस जो है दो छः जनवरी 2022 को 75 ग्लोरियस साल का हो गया। पहले इसका नाम जो है आईएसआई था, लेकिन अभी काम तो वही कर रहे हैं ना, बस नाम खाली चेंज हुआ है। तो इसको जो है national standard body of India बोला जाता है, राष्ट्रीय मानक निकाय। मतलब ये मानक स्टैंडर्ड सेट करता है कौन से प्रोडक्ट का क्या क्या चीज़ें जरूरत है, कम से कम वो उतनी तो होनी ही चाहिए, नहीं तो जो है प्रोडक्ट पास नहीं होगा। और ये किस डिपार्टमेंट मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, ये अब देखो कंज्यूमर से संबंधित है तो किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आएगा, ministry of consumer affair food and public distribution India. समझ रहे हो कितनी लॉजिकल चीज़ें मैं आप लोग के लिए बना रहा हूँ, कुछ भी ऐसा नहीं है कि आपको लगेगा कि हवा में चल रही है, सब चीज़ें इंटीग्रेटेड है। इतनी ब्यूटी है सिलेबस में कि आप इसको जोड़ के बहुत आसानी से, मतलब फैक्ट को फैक्ट नहीं, उसको मीनिंगफुल फैक्ट बना के याद रहे, ये चीज़ मैं कोशिश करता हूँ आपके लिए, ठीक। तो यहाँ पर देखिए ये मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट, अभी इन्होंने एक्स ऑफिशियो प्रेसिडेंट होते हैं बी आई एस के, कौन, जो भी मिनिस्ट्री जो आपका कंज्यूमर अफेयर वाला है उसका जो मिनिस्टर होगा वो एक्स ऑफिशियो यहाँ के प्रेसिडेंट होते हैं, पदेन अध्यक्ष होते हैं, ठीक। 2016 में एक्ट लाया गया, 12 अक्टूबर 2017 से ये लागू हो गया। और ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड जो है national standard body of India है, ठीक। इसी तरीके से एक और संस्था होती है बी ई ई, पढ़ा है ना आपने, ब्यूरो ऑफ क्या है ये, नहीं नहीं, एनर्जी एफिशिएंसी, ये मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत होती है, जिसमें आप लोग को वो दिखता होगा कि ये फ्रिज जो है ये 5 स्टार है कि 4 स्टार है, याद है कि नहीं, वो ये करता है <laughs> बी करता है। बी आई एस का देखो ये ऐसा साइन बना होता है, ये ये ऐसा साइन बना होता है बी I S का, मानक पथ प्रदर्शक, ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड। ये मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स के अंतर्गत है। वो जो पाँच सितारा, दो सितारा कोई मशीन ले रहे हो, वॉशिंग मशीन ले रहे हो, वो सब किसमें आता है? वो आपका आता है बी ई ई के द्वारा, ठीक, वो मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत है, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इकोनॉमी संबंधित, जनरल स्टडीज पेपर थ्री। देखिए जीडीपी ग्रोथ के कुछ एस्टिमेट्स आते हैं हर साल, ठीक, एस्टिमेट्स आते हैं। तो अभी ये एस्टिमेट निकालता कौन है भाई साहब? ये निकालता है नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। जैसे भारत की आपने सुना होगा कि आईएमएफ ने बोला है कि आठ परसेंट चलेगी, वर्ल्ड बैंक ने बोला है कि जो है दस परसेंट तक बढ़त होगी जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद की। तो उसी तरीके से भारत के अंदरूनी उसमें भी नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस जो है वो भी प्रोजेक्शंस निकालते हैं। अब कैसा होगा क्या नहीं होगा, लेकिन प्रोजेक्शन तो रहता है। तो भारत के लिए उन्होंने कहा है, ये ग्रोथ ध्यान रख लेना, पूछ सकता है, एडवांस एस्टिमेट में बोला गया है कि 9.2 परसेंट हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर जो है, ये जो बाईस तेईस वाला, इसमें ग्रो करेगा। मतलब करंट फाइनेंशियल ईयर सॉरी दो हज़ार इक्कीस बाईस में ये ग्रो करेगा 9.2 परसेंट तक, ठीक। तो देखो इसका ये पिक्चर भी यहाँ पे दे रखी है, ये देखिए, ठीक। तो देखो यहाँ पे एक बेस इफेक्ट है। बेस इफेक्ट मैंने आप लोगों को पहले ही पढ़ाया, फिर आप बता देता हूँ। एक्चुअली पिछले फाइनेंशियल ईयर में हम काफ़ी हमारी जो मान लीजिए सौ रुपये हम बनाते थे जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद, हमारी वैल्यू जो थी सौ रुपये थी, तो वो घट के आपकी हो गई साढ़े सात, सेवन पॉइंट थ्री परसेंट कम हो गई, ठीक। मतलब कि नाइन्टी टू पॉइंट सेवन जो है आपका ही पैसे आपके बचे, तो आपका कॉन्ट्रैक्शन हो गया, मतलब गिरी वैल्यू, ठीक। और लेकिन अब मान लीजिए उसके बाद ये ये बेस इफेक्ट ये होता है कि जब कोई चीज़ बहुत गिरी हुई है तो उसमें छोटा सा भी उछाल होता है तो बड़ा दिखता है, ठीक। नहीं समझ में आया? आप समझ में आएगा। देखो अगर मैं आपसे कहूँ कि सौ रुपये में एक रुपये जोड़ दो तो आप कहोगे एक परसेंट की बढ़त हो गई भाई साहब। वही मैं आपसे कहूँगा कि हज़ार रुपये में एक रुपये, अब देखो जोड़ी सेम चीज़, एक ही रुपये जुड़ा ना आपने, भाई इस पूरी कंट्री ने जोड़ा तो एक ही रुपया, ठीक, जो पहले जोड़ा था, लेकिन पहले बेस कम था तो उसकी वजह से ज़्यादा बढ़त दिखाई दे रही थी। लेकिन हज़ार के ऊपर अगर अगर आप इसको करोगे तो कितना आ जाएगा, तो ये एक परसेंट थोड़ा ना आएगा, तो ये जो है पॉइंट जीरो वन परसेंट हो जाएगा, तो ये काफ़ी कम बढ़त हुई। तो यहाँ पे बेस बड़ा होने पे सेम समान जो बढ़त है, जो चीज़ जोड़ी जा रही है वो भी कम दिख रही है, लेकिन यहाँ पे बेस छोटा होने की वजह से जो सामान जो चीज़ जोड़ी गई है वो भी बड़ी दिखती है, इसको बेस इफेक्ट बोलते हैं। तो अगले साल जो ये बाईस में जो हमारा दिख रहा है कि नाइन पॉइंट टू, ये बहुत ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं हो सकता, अगर एब्सोल्यूट वैल्यू में देखोगे तो हो सकता कमी हो। हालांकि ये प्रोजेक्शन है नाइन पॉइंट टू परसेंट का, इसको ध्यान रखिएगा। नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने इसको दिया है, एडवांस एस्टिमेट है।
और इसमें अभी हालांकि उन्होंने जो थर्ड वेव का जो चल रही है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की, उसका जो है उन्होंने बोला है कि अभी हमने इसको कम, नहीं कंसर्न इसको जोड़ा नहीं है, ठीक, एडवांस एस्टिमेट में, ठीक, अर्ली प्रोजेक्शंस हैं। अच्छा, मेन मेन चीज़ बता देता हूँ जो एग्जाम में आ सकती हैं। बेस ईयर क्या होता है, इन जो है हमारे एक दो बेस इफेक्ट मैंने बताया वो अलग चीज़ है, वो तो पिछले साल कंपेरिजन है, लेकिन इन सारे सालों का जो सकल घरेलू उत्पाद जब हम निकालते हैं तो हम उसको 2011-12 जो है बेस ईयर मान के निकालते हैं। मतलब उस साल मान लीजिए कोई चीज़ सौ रुपए की थी तो आज हमने अगर हम उससे कंपैरिजन में निकालेंगे, हर साल निकालेंगे, मतलब इस फाइनेंशियल ईयर 21 का भी उसी के कंपैरिजन निकाला गया होगा, ठीक। तो उससे मान लीजिए अगर हमने एक रुपये, एक सौ एक रुपये में इसको बनाया तो हमने, हमने बताया कि हमारा एक परसेंट का इंक्रीमेंट हुआ, ठीक। लेकिन अगर हम फिर इसके साल वाला भी निकालेंगे दो हज़ार बाईस का, तो उसको भी देखा तो हमने मान लीजिए दो परसेंट नीचे गिर गया, तो ये 98 मतलब ये क्या है कि कम हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया दो परसेंट। तो ये चीज़ें हम बेस ईयर से कंपेयर, मतलब आप किसी कंपेयर तो करोगे ना किसी माइलस्टोन से। मान लीजिए, जैसे मान लीजिए अगर आपको भारत देश में ये पूछना है कि भाई अ, की दूरी कहाँ, किस, किस इस लोकेशन की दूरी, दूरी कितनी, अ, मतलब कहाँ से आपको, आप ये कह दो कि यूपी में लखनऊ की दूरी जो है बहुत है, तो ऐसे तो ना होता है। आप ऐसे ढूंढो, आप कर सकते हो एक माइलस्टोन बनाओ कि दिल्ली, वैसे ये ईयर है, इस ईयर से हम कितना हम आगे बढ़ रहे हैं, पीछे बढ़ रहे हैं। तो ये दिल्ली से जो है लखनऊ इतनी दूरी पे है, चेन्नई इतनी दूरी पे है, बेंगलोर इतनी दूरी पे है, तो सबको किससे हम देख रहे हैं, दिल्ली से। तो ये बेस लोकेशन होगी, वैसे ये बेस ईयर हो गया, कांस्टेंट प्राइसेस इसी को लिया जाता है, ठीक। अच्छा, यहाँ पे एक चीज़ और है, रियल जीवीए। रियल जीवीए मतलब आपका ग्रॉस वैल्यू एडिशन है और रियल है। रियल जब भी आ जाता है ना तो मतलब ये होता है कि उसमें महंगाई दर को भी जोड़ लिया गया, इन्फ्लेशन रेट को भी जोड़ लिया गया है, ध्यान रखना इसे, ठीक। इसके बाद जो है इसमें इन्होंने वही चीज़ बोल रहे हैं, एस्टिमेट निकाला, लेकिन अभी कोविड का जो अभी ये थर्ड वेव आई है, इससे प्रोटेक्शन गिर सकता है, तो इसको नहीं जोड़ा गया। खैर, इन्होंने ये बोला है कि नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस ने कि GVA estimate gross value addition, value addition समझते हो? वैल्यू एडिशन नहीं होता, मान लीजिए कोई चीज़ आपने है, ठीक, जैसे टमाटर है, टमाटर में आपने वैल्यू एडिशन किया, उसमें कुछ शुगर जोड़ी, कुछ और भी चीज़ जोड़ी, जोड़ के उसको कचअप बना लिया, तो वैल्यू एडिशन करके आपने सॉस उसकी बना ली टमाटर की, तो ये वैल्यू एडिशन हुआ। तो जितना पैसा लगा वैल्यू एडिशन करके केचप बनाने में, उतने को ही जोड़ेंगे हम, ठीक है ना। उस सिर्फ इस जो बीच में वैल्यू एडिशन करने के लिए जो पैसा लगाना पड़ रहा है, सिर्फ इसको जोड़ के ग्रॉस वैल्यू एडिशन पूरे भारत में निकला जाता है। अब इसको कंपेयर कर लेते हैं जीडीए, जीडीपी से। सकल घरेलू उत्पाद में क्या होता है कि जो फाइनल वैल्यू है, वैल्यू है केचप की, उसको जो है आप लेते हो, तो उसमें क्या होगा, केचप में आपका जो ये टमाटर जो था ना, वो भी तो, उसका भी तो पैसा जुड़ेगा। लेकिन यहाँ जीवीए में क्या था कि सिर्फ इस बीच का वैल्यू एडिशन का पैसा जुड़ रहा था।
इकोनॉमी बहुत आसान है, मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे एग्जाम्पल से आप समझ में आई ना, क्लैरिटी आई कि नहीं आई, तो वैसे ही सारी चीज़ें भी आपको जो है करा दूंगा, बिल्कुल टेंशन मत लो। इकोनॉमी यूपी UPSC लेवल की बहुत आसान है, बेसिक लेवल की है, आपको बस उसको एप्लीके एप्लीकेबल करना है अपनी रियल लाइफ से जोड़कर, ताकि आप उसको आसानी से समझ सकें। नहीं तो सिर्फ शब्दों में खेलोगे तब तो खत्म है, है ना। सब सिर्फ शब्दों से फिर उसको पिक्चर बनाओ तो जो रियल लाइफ है उसमें जोड़ो। तो इन्होंने यहाँ पे ये क्या है जीवीए एस्टिमेट के हिसाब से कि माइनिंग सेक्टर काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा और मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पिछले साल के मुकाबले। ठीक, अगला जो हमारा टॉपिक है वो है UPPSC स्पेशल currentaffairs. ये भी है, अभी एक मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन चलाई गई है। वैन समझ रहे हो ना, जैसे वैन आती है जो ओमनी ओमनी टाइप की, तो मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन, ठीक, प्रसंस्करण किया जाए। अब शहद को, अच्छा किसने किया पहले ये समझ लेते हैं। इस वैन को डिज़ाइन किया है आपका के वी आई सी ने, खादी वाले जो आपकी संस्था ना उसने, खाली Khadi and village industries commission. तो जो इसके चेयरमैन हैं श्री विनय कुमार सक्सेना, उन्होंने लॉन्च किया भारत का पहला, और इसीलिए UPPSC में क्वेश्चन पूछा जाएगा, भारत का पहला मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन किस विलेज में? विलेज सिरोरा, जो कि गाजियाबाद यूपी में है। विलेज सिरोरा गाजियाबाद यूपी में केवीआईसी ने जो है आपका भारत की पहली मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन को जो है लॉन्च किया, ध्यान रहेगा। और इसको जो है डिज़ाइन किया है आपका केवीआईसी ने, और इसमें कई सारे मल्टी डिसिप्लिनरी ट्रेनिंग सेंटर पंजोखेरा में इसको किया गया है, ठीक, डिज़ाइन और ये सब करके पंद्रह लाख रुपए में। ये आपका तीन सौ किलोग्राम हनी जो है आठ घंटे में जो है प्रोसेस कर देता है, बहुत ज़्यादा है यार, ठीक, इतना तो हनी आएगा कहाँ से, समझ में नहीं आ रहा। और ये ये भी चेक कर लेता है भाई साहब, एग्जामिन कर लेता है कि गुणवत्ता कैसी है हनी की, ऐसा तो नहीं सिर्फ प्रोसेसिंग कर रहा है, गुणवत्ता होगी सिर्फ उसी की प्रोसेसिंग करेगा, ठीक है। और इसमें जो मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन है ये मेजर डेवलपमेंट है के वी आई सी का, हनी मिशन का, जो कि एम करता है कि जो भी बी कीपर है या फिर जो भी डिस्ट्रीब्यूट इसमें करता है, बी बॉक्सेस होते हैं, आपने सुना होगा कि वो मधुमक्खी वाले छत्ते लगाने के बॉक्सेस आते हैं फार्मर्स की, ग्रामीण क्षेत्रों में उनकी हेल्प करो, एजुकेट करो, अनएम्प्लॉयड यूथ को बोलो कि भैया बी कीपिंग करो, शहद निकालो, पैसा बहुत है इसमें, और वाकई में बहुत है। इन सब कार्य करने से प्रधानमंत्री जी का जो एक सपना है, जो जिसको वो क्या बोलते हैं भैया, स्वीट क्रांति, स्वीट रेवोल्यूशन, ठीक है ना, मीठी क्रांति। तो ये हनी प्रोडक्शन से संबंधित है। अभी एग्रीकल्चर के रिवोल्यूशन जो है वो आपको आज होमवर्क में पढ़ने हैं। तो स्वीट क्रांति मान लीजिए किसको कहते हैं, ये हनी प्रोडक्शन से संबंधित है, और ये यूनिक इनोवेशन करके बी कीपर्स को और उनका जो है अच्छा प्राइस उनको मिल सके हनी प्रोड्यूस का, उसका यहाँ पे एक उसी की तरफ एक ये पहल है। सिरोरा गांव गाजियाबाद यूपी पहली भारत की मोबाइल प्रोसेसिंग वैन है। 800 किलोग्राम हर 8 घंटे में जो है ये प्रोसेस कर देता है। 800 था, 300 किलोग्राम था सॉरी। और उसके बाद जो है ये गुणवत्ता भी चेक कर लेता है, क्वालिटी भी इसमें होनी चाहिए, ठीक। के वी आई सी ने इसको बनाया, पंजोखेड़ा एक जगह है वहाँ पर, ठीक है। 15 लाख रुपए तक की कीमत बनाया गया। एग्रीकल्चर जैसे वाइट रेवोल्यूशन किससे संबंधित है? मिल्क से संबंधित है, ठीक। जूट से बताइए कौन कौन सा, तो ये एग्रीकल्चर रेवोल्यूशन जरूर पढ़ लीजिएगा। तो इसी के साथ में आज का सेशन हम लोग खत्म होता है। थोड़ा सा लंबा है लेकिन जो है सफ़र भी जो है इसको आसान बनाएगा। ये बेहतर से बेहतर क्वालिटी करंट अफेयर, इसमें facts भी है, कॉन्सेप्ट्स भी हैं, बेसिक बैकग्राउंड जनरल स्टडीज़ भी है, जो कि अब इंपॉर्टेंट आपको समझ में आ रही होगी। मैं पेपर के एनालिसिस करके इसीलिए आप लोग को दे रहा हूँ। अभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो prelims के ना उसके भी एनालिसिस दूंगा, फिर आपको समझ में आएगा कि भाई साहब कितना ज़्यादा जरूरी है इस तरीके से पढ़ाना डेली करंट अफेयर को कि आपको, और करंट अफेयर भी डेली पढ़ना जरूरी है, मंथली वाले में काम नहीं चलेगा, एक साथ उठा लिया और वो कर लिया। और रिवाइज करना भैया कोई भी उसका विकल्प विकल्प नहीं है, करना ही पड़ेगा। तो अगर आप लोग को पसंद आता है हमारा current affair collective study for success का, तो आप लोग उसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब करवा सकते हैं। ये आपका अपना चैनल है, ठीक। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक के लिए आप लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे वंदे मातरम। जनरल स्टडीज पेपर 3 और 4 का जो है एनालिसिस वीडियो भी आप लोग को हमारे चैनल पे मिलेगा, ठीक।